हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का GYAN RATH channel पर। फ्रेंड्स, आज आपके सामने मैं इलेक्ट्रीशियन जो ट्रेड है जो ALP CBT 2 में उसके जो प्रीवियस ईयर में जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो ITI में पूछे गए थे फ्रेंड्स इलेक्ट्रीशियन ट्रेड में, वो लेके आया हूँ। तो फ्रेंड्स, आशा करता हूँ कि ये आपकी जो आने वाला जो CBT 2 होगा उसमें आपके लिए बहुत ही मददगार होगा। तो एक बार और फ्रेंड्स कि जिन लोगों ने अभी तक हमारा चैनल GYAN RATH subscribe नहीं किया है वो नीचे रेड कलर में सब्सक्राइब्स का बटन दिख रहा होगा, तो फ्रेंड्स GYAN RATH को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इससे ये फ़ायदा होगा फ्रेंड्स कि जब कभी मैं नई वीडियो अपलोड करूँगा तो आपको इसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, आप GYAN RATH को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें। और एक बात और फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसा लगा, इसमें मैंने जो ITI में इलेक्ट्रीशियन में पिछले पेपर्स में जो क्वेश्चन आए थे उनको लिया है, तो आप कमेंट करके और लाइक करके बता दें जिससे कि मैं आगे की वीडियो जारी रखूं। ओके फ्रेंड्स, कमेंट्स और लाइक करना ना भूलें। आइए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, पहला क्वेश्चन है SI में यानी SI unit में जो है आपका विद्युत धारा का मात्रा क्या है? Volt, ampere, watt hour, coulomb. तो फ्रेंड्स इसका जो सही आंसर होगा फ्रेंड्स वो होगा एम्पियर। तो फ्रेंड्स जो SI unit होती है आपकी करंट में वो होती है फ्रेंड्स एम्पियर करंट की। Okay friends next question है, किस प्रकार का रजिस्टर थर्मिस्टर कहलाता है? NTC register, PTC register, varistor या LDR light dependent resistor. तो फ्रेंड्स इसका जो सही आंसर है फ्रेंड्स वो है NTC register. Friends जो NTC register होता है वो आपका थर्मिस्टर कहलाता है। तो फ्रेंड्स आपको बता दें कि जो रजिस्टर होता है थर्मिस्टर इस टाइप का होता है, जो ये लिखा भी है फ्रेंड्स यहाँ पे NTC। और फ्रेंड्स जो रजिस्टर होता है वो क्या होता है कि ये आपको बता रहा हूँ फ्रेंड्स कि जो एक इलेक्ट्रिकल रजिस्टर होता है जिसका जो है रेजिस्टेंस जो है वो ग्रेटली रिड्यूस होता है जब हम क्या करते हैं टेम्परेचर को राइज करते हैं। फ्रेंड्स इसमें उल्टा होता है, जैसे रेजिस्टेंस जैसे ही हम इसका टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो इसका रेजिस्टेंस कम होता है। ओके फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंडक्टेंस का अपोजिट यानी विपरीत क्या है? रेजिस्टेंस, रजिस्टर, रेजिस्टिविटी या रिलक्टेंस। तो फ्रेंड्स कंडक्टेंस जो आपका रेजिस्टेंस का अपोजिट होता है। ओके फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है, विशिष्ट प्रतिरोध की इकाई क्या है? फ्रेंड्स यूनिट पूछ रहा है तो जो विशिष्ट प्रतिरोध की unit friends ohm metre, ohm centimetre, micro ohm, centimetre cube या फैरेड। फ्रेंड्स जो विशिष्ट प्रतिरोध होता है इसकी यूनिट होती है option A ohm metre. Friends बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंडक्टर का साइज नापने के लिए किस यंत्र का उपयोग करते हैं? फ्रेंड्स ये जो टूल्स वाला सेक्शन है उसका क्वेश्चन है। फ्रेंड्स ये आया था आपके ITI papers में। तो friends bevel gauge, vernier caliper, standard wire gauge या डेप्थ गॉज। तो फ्रेंड्स जो उसका कंडक्टेंस का साइज नापने के लिए कंडक्टर का हम यूज करते हैं स्टैंडर्ड वायर गॉज। फ्रेंड्स जो स्टैंडर्ड वायर गॉज होता है वो कुछ इस तरह का होता है, इसमें 0 से लेकर फ्रेंड्स आप देख रहे होंगे लास्ट ये 30 36 तक है फ्रेंड्स। तो इसमें जो जीरो होता है फ्रेंड्स, वैसे जीरो सबसे छोटा है, परंतु इसमें जो जीरो होता है उसका साइज सबसे याद रखना फ्रेंड्स, कभी पूछा जाए तो जीरो का साइज सबसे बड़ा और जो 36 ये लास्ट यहाँ पे जो 36 है इसका साइज सबसे कम होता है फ्रेंड्स। ओके फ्रेंड्स, ये जीरो का साइज सबसे बड़ा होता है फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्थिर ताप पर करंट वोल्टेज एंड प्रतिरोध में क्या संबंध होता है? Kirchhoff's law, Ohm's law, Faraday law या नन। तो फ्रेंड्स जो स्थिर ताप और रेजिस्टेंस पे जो होता है आपका friends Ohm's law, second Ohm's law. Friends आपने पढ़ा भी होगा जो ओम्स लॉ होता है, आई यानी करंट इक्वल टू जो यहाँ पे लिखा है friends, I equal to V upon R, यानी करंट इक्वल टू होता है वोल्टेज अपॉन रेजिस्टेंस। और कभी कभी पूछता है कि इसमें रिलेशन क्या होता है, इसका ग्राफ कैसा होता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपकी जो है ये वोल्टेज होती है और इधर ये आपकी करंट होती है और इसका जो ये ग्राफ होता है ये आपको दिख रहा होगा, लीनियर ग्राफ आएगा कि ओम्स लॉ में वोल्टेज और करंट के बीच कैसा ग्राफ होता है। तो आपको आंसर करना है फ्रेंड्स कि ये लीनियर ग्राफ होता है। ओके फ्रेंड्स नेक्स्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ELCB का फुल फॉर्म क्या है? Electrical leakage current breaker, earth leakage current breaker, earth leakage circuit breaker या इलेक्ट्रिकल लाइन सर्किट ब्रेकर। तो फ्रेंड्स जो ELCB होता है ये होता है आपका earth leakage circuit breaker. Okay friends, याद रहेगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेड एसिड बैटरी में किस इलेक्ट्रोलाइट्स का प्रयोग किया जाता है? Potassium hydroxide, ammonium chloride, dilute sulphuric acid या एल्काइन। तो फ्रेंड्स आपको पता होगा कि यहाँ पे डाइल्यूट यानी तनु सल्फ्यूरिक एसिड का प्रयोग किया जाता है H2SO4 किसमें, इलेक्ट्रोलाइट्स का यूज बैटरीज में। टेस्ला किसकी इकाई है? तो फ्रेंड्स ऑप्शन है फ्लक्स डेंसिटी, MMF, reluctance या मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेंथ। फ्रेंड्स जो टेस्ला होती है आपकी मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी यानी ऑप्शन ए उसकी इकाई होती है, चुंबकीय घनत्व बोलते हैं फ्रेंड्स, चुंबकीय फ्लक्स घनत्व। फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1800 ओम्स रेजिस्टर्स की ओम्स वैल्यू कैसे दर्शाएंगे? ये भी आया था प्रीवियस ईयर में, 1K 8, 1.8K, 18K या 1 MB। तो फ्रेंड्स 1800 ओम को हम लिख सकते हैं फ्रेंड्स 1.8K। ओके फ्रेंड्स यानी option number B. Okay friends इसको अब आप बोलेंगे कैसा लिखा फ्रेंड्स, तो इसको लिखने का ज़रूर सिंपल सा मेथड है फ्रेंड्स, यानी 1800 यानी अगर इसको किलो में कन्वर्ट करना तो 1 किलो में यानी 1000 फ्रेंड्स, तो इसको 1000 से डिवाइड कर दोगे तो आप फ्रेंड्स आपका ये पॉइंट यहाँ पे आ जाएगा, इससे ये कैंसिल, इससे ये कैंसिल, अब पॉइंट यानी 1.8 और इसके पीछे से के, तो आपको पता लग गया होगा कैसे आया। फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस प्रकार का डीसी जनरेटर स्थिर वोल्टेज यानी स्टैटिक्स वोल्टेज जनरेटर डीसी कौन सा होता है? DC shunt wound generator, DC compound generator, DC series generator या डीसी कम्युलेटिव कंपाउंड जनरेटर। तो फ्रेंड्स स्टैटिक डीसी जो जनरेटर होता है वो ऑप्शन ए होता है, डीसी शंट वाउंड जनरेटर। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी प्रीवियस ईयर में आईटीआई में आया था। फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में कौन सा तत्व डायमैग्नेटिक का उदाहरण है? मैग्नीज, निकिल, ग्लास या कोबाल्ट। फ्रेंड्स पहले आप आंसर देने की कोशिश करें और फ्रेंड्स इसका जो सही आंसर होगा फ्रेंड्स वो होगा ग्लास। फ्रेंड्स ये डायामैग्नेटिक है। तो फ्रेंड्स आपको पढ़ना है एक पैरामैग्नेटिक, फेरोमैग्नेटिक और डायामैग्नेटिक, इनके बारे में आपको पता होना चाहिए। फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है, परमेबिलिटी की इकाई क्या है? Ampere turn, weber per metre square, ampere turn per web या हेनरी मीटर। तो फ्रेंड्स जो परमेबिलिटी होती है उसकी इकाई होती है हेनरी मीटर। ओके फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स ये थे जो ITI के प्रीवियस ईयर में आए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो मैंने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन से लिए हैं। फ्रेंड्स ये इसका पांचवा वीडियो था और अगर आपने इससे पहले के वीडियो नहीं देखे तो आप वहाँ से इलेक्ट्रीशियन यानी प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। और फ्रेंड्स जिन लोगों ने जो नए हैं, जिन्होंने अभी तक जो है GYAN RATH channel को नीचे रेड कलर में सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, सब्सक्राइब नहीं किया फ्रेंड्स, वो GYAN RATH channel को सब्सक्राइब कर लें, जिससे ये फ़ायदा होगा कि आपको टाइम्स टू टाइम्स नोटिफिकेशन मिलता रहेगा जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँगा। फ्रेंड्स आपको ये वीडियो कैसा लगा आप कमेंट्स करके ज़रूर बताएं कि इसकी नेक्स्ट सीरीज़ अपलोड की जाए या ना की जाए। Okay friends, thank you. Next video जल्द अपलोड होगा।